आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप Computer या फिर laptop में अपनी फ़ोटो, अपने परिवार में किसी की भी फ़ोटो या फिर Internet से कोई फ़ोटो डाउनलोड करके कैसे लगा सकते हैं। आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि Computer अभी सीख रहे हैं, Computer में उनको उतनी जानकारी नहीं है और वो लोग अपने laptop या फिर Computer में अपनी खुद की फ़ोटो या फिर Internet से कोई फ़ोटो डाउनलोड करके लगाना चाहते हैं, लेकिन उनको जो है इसके बारे में जानकारी नहीं है। तो अगर आपको भी जो है अपने Computer या फिर laptop me photo को चेंज करना, wallpaper लगाना नहीं आता है तो ये वीडियो आप पूरा ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही सिखाने वाला हूँ। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है तो ये वीडियो आप ज़रूर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। और चैनल पे अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लो यार, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। देखिए, Computer या फिर laptop में अपनी खुद की फ़ोटो लगाने के लिए या फिर आपने Internet से कोई फ़ोटो डाउनलोड की है उसको लगाने के लिए या फिर Computer में जो डिफ़ॉल्ट थीम होता है उसको लगाने के लिए सभी का जो है सेम प्रोसेस है। चाहे आप Computer में इस्तेमाल कर रहे हो चाहे laptop में इस्तेमाल कर रहे हो, आपको क्या करना है कि बस आपको ये जो डेस्कटॉप दिखाई दे रहा है यहाँ पर आपको किसी भी खाली जगह पर राइट बटन क्लिक करना है। जैसे ही आप माउस का राइट बटन क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको नीचे की साइड में एक ऑप्शन दिखाई देता है पर्सनलाइज का, तो आपको जस्ट पर्सनलाइज वाले बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको पर्सनलाइज की विंडो इस तरीके से दिखाई देगी। यहाँ पर जो भी आपके Computer या फिर laptop में डिफ़ॉल्ट थीम होंगे आप बारी-बारी से क्लिक करके इनको जो है यहीं पर जो है चेंज कर सकते हो। जब आप इन थीम पर बस क्लिक करोगे तो ये थीम ऑटोमेटिक जो है चेंज हो जाती है। अभी मैं इसको मिनिमाइज़ करके दिखाता हूँ। देखिए ये हमारा डेस्कटॉप कुछ इस तरीके से हो चुका है। दोबारा से आपको सेटिंग में आना है और आप यहीं से कोई भी थीम अगर अप्लाई करना चाहो तो थीम को अप्लाई कर सकते हो। लेकिन अगर आप अपने डेस्कटॉप पर अपनी खुद की फ़ोटो को लगाना चाहते हो तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा बैकग्राउंड का, आपको जस्ट इस पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है आपको यहाँ पर नीचे की साइड में एक ऑप्शन दिखाई देगा ब्राउज फ़ोटो का, तो आपको इस पर क्लिक करना है। अगर ये ऑप्शन यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर क्लिक करके आप जो है पिक्चर वाला ऑप्शन को सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद ये ऑप्शन दिखाई देगा, अब आपको जो है इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके Computer में जितनी भी फ़ोटो होंगी कुछ इस तरीके से दिखाई देगी, या फिर अगर आपने किसी दूसरे फोल्डर में फ़ोटो को रखा है तो आप यहाँ से भी जो है फोल्डर को चेंज कर सकते हो। मैंने अपनी फ़ोटो यहीं पर रखी है तो मैं इसी फोल्डर में से सेट करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने Internet से यहाँ पर कुछ फ़ोटोज़ को डाउनलोड किया है जिनको मैं जो है सेट करके आपको दिखा देता हूँ। आप इसी तरीके से अपनी खुद की भी फ़ोटो को लगा सकते हैं। बस आपको उस फ़ोटो को सेलेक्ट करना है जिसको आप लगाना चाहते हो।
इसके बाद आपको चूज पिक्चर पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप चूज पिक्चर पर क्लिक कर दोगे तो आपके डेस्कटॉप पर वो फ़ोटो जो है सेट हो चुकी है। अभी जो है मैं मिनिमाइज़ करके इसको दिखा देता हूँ। देखिए ये फ़ोटो यहाँ पर लग चुकी है। अगर आप जो है इसका डिज़ाइन अगर चेंज करना चाहते हो तो दोबारा से आपको सेटिंग में आना है और यहाँ पर ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है फील का, आपको इस पर क्लिक करना है। आप इसको फिट कर सकते हो। यहाँ पर आपको प्रीव्यू दिखाई देगा, ठीक है। और अगर आप जो है स्ट्रेच कर देते हो तो इस तरीके से ऑप्शन हो जाएगा। अगर टाइल्स में कर देते हो तो कुछ टाइल्स में इस तरीके की आपकी फ़ोटो आ जाएगी। अभी देखिए टाइल्स में कुछ ऐसा दिखाई देगा। मैं इसको मिनिमाइज़ करता हूँ। ये देखिए टाइल्स में कुछ और भी अच्छा दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से जो है आप अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में जो है खुद की फ़ोटो को अपने डेस्कटॉप पर सेट कर सकते हो। कोई थीम सेट करना चाहो उसे भी कर सकते हो। Internet से कोई फ़ोटो डाउनलोड किए हो उसको भी सेट कर सकते हो। उम्मीद करूँगा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिए ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। और चैनल पे अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।